Good evening. ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि S B I C B O का एग्ज़ाम दे रहे हैं या कोई भी प्रमोशन एग्ज़ाम दे रहे हैं। ये NPA पर ये वीडियो है, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं और इसमें SARFAESI Act पर भी मैंने बात की है, उसके भी कुछ प्रश्न हैं। और ये आने वाले किसी भी प्रमोशनल एग्ज़ाम में और सी बी ओ के एग्ज़ाम में आपकी हेल्प करेगा, तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा। आइए क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे तो है cash credit account will become NPA if the limit is not renewed within. कह रहा है कि कैश क्रेडिट अकाउंट जो है वो NPA हो जाता है if the limit is not renewed within, मतलब कितने समय में लिमिट को रिन्यू कर देना चाहिए ताकि खाता NPA ना हो, और अगर रिन्यू नहीं होता है तो कितने दिनों में ये NPA हो जाता है। तो इस प्रश्न का आंसर जो है वो होगा 180 days from the due date. Due date से 180 दिन के अंदर अगर रिन्यू नहीं होता है तो कैश क्रेडिट सीसी खाता जो है वो NPA हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> account with total due of rupees dash are eligible for enforcement as per SARFAESI Act. कह रहा है कि कितना ड्यू होना चाहिए ताकि हम उस पर SARFAESI Act लगा सकें। SARFAESI Act लगाने के लिए मिनिमम ड्यू कितना होना चाहिए, तो वन लाख एंड एबव होना चाहिए। इसका आंसर बी हो जाएगा, वन लाख एंड एबव जो है कम से कम आउटस्टैंडिंग होना चाहिए, तभी उस पर हम SARFAESI Act लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the time limit provided to the borrower और guarantor in demand notice to repay the loan under SARFAESI Act 2002। कह रहा है कि टाइम लिमिट जो प्रोवाइड किया जाता है बोरोवर और गारंटर को डिमांड नोटिस में कि वो लोन को जो है जमा कर दे, रिपे कर दे SARFAESI Act के तहत, तो कितना समय दिया जाता है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा सिक्सटी डेज। सिक्सटी डेज का जो है समय दिया जाता है SARFAESI Act के तहत बोरोवर और गारंटर को कि वह जो है <clears throat> लोन रिपे कर दे। नेक्स्ट क्वेश्चन है if the realisable value of the security as assessed by the bank approved valuer RBI is less than dash percent of the outstanding in the borrower account, the asset should be classified as loss asset. अब इसमें कह रहा है कि देखिए लोन हम करते हैं उसमें सिक्योरिटी लेते हैं, तो सिक्योरिटी का रियलाइजेबल वैल्यू जो है वो कितना हो जाएगा, जो कि हम लोन को क्लासीफाई कर देंगे लॉस एसेट में। तो इस प्रश्न का आंसर देखेंगे तो ये हो जाएगा दस परसेंट। अगर दस परसेंट या उससे कम हो गया, दस परसेंट से कम हो गया, तो हम उसको जो है सीधे लॉस एसेट में डाल देंगे। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। एज पर <clears throat> अगला प्रश्न है, as per SARFAESI Act bank after giving sixty days notice in writing can take the possession of assets if the borrower makes an objection, the authorized officer to give the reply within. कह रहा है कि SARFAESI Act के अंतर्गत बैंक आफ्टर गिविंग सिक्सटी, जब सिक्सटी डेज का नोटिस दे दिया है कि आप सिक्सटी डेज में रिपे कर दीजिए राइटिंग में, पोजेशन के लिए जा सकता है, और अगर बोरोवर उस पर ऑब्जेक्शन करता है तो जो ऑथराइज्ड ऑफिसर है वो रिप्लाई कितने दिनों में दे सकता है। तो इस प्रश्न का आंसर है फिफ्टीन डेज, फिफ्टीन डेज का समय रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है, which of the following is correct regarding a special mention account. S M A one, S M A zero, S M A two आदि का आपने नाम सुना होगा। ये NPA होने से पहले के जो है वो है, इसको स्पेशल मेंशन अकाउंट कहते हैं। ये स्टैंडर्ड खातों को का ही कैटेगराइजेशन है और NPA होने से पहले ये तीन अवस्थाओं से गुजरती है, S M A zero, S M A zero, फिर वन, फिर टू। जीरो से थर्टी डेज जो हो गया S M A zero, thirty one से sixty days S M A one और सिक्सटी वन से नाइन्टी डेज हो गया एस एम ए टू। तो यहाँ पर जो प्रश्न पूछ रहा है, यहाँ पर प्रश्न है कि <clears throat> which of the following is correct regarding special mention account. तो इस प्रश्न का आंसर है स्पेशल मेंशन अकाउंट ये क्लासिफाइड एज NPA नहीं, ये नहीं होगा। Provision on S M A is the same as applicable to NPA account, नहीं, ये भी गलत है। Interest in such account can not be debited, ये भी गलत है। It is a part of standard asset and provision will be made as applicable to standard assets, सही है, क्योंकि स्टैंडर्ड एसेट ही है और इसमें प्रोविजन जो है स्टैंडर्ड एसेट्स के ही अनुसार होता है। क्योंकि आप लोग बैंक में हैं, प्रमोशनल एग्जाम दे रहे हैं जो दे रहे हैं या S B I C B O के एग्जाम जो दे रहे हैं वो तो ऑलरेडी बैंक में है, तो उनको प्रोविज़न आदि ये सभी मालूम होगा, तो इस पर मैं चर्चा नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो इससे लंबा हो जाता है। तो आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, an agriculture advance pertaining to long duration crop is classified as NPA when instalment of principal interest remain overdue. अब कह रहा है एग्रीकल्चर एडवांस जो है, जो कि लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप है, तो वो NPA कब होता है? तो इस प्रश्न का आंसर है एक क्रॉप सीजन में। अब लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप की, किसको कहते हैं? जिसका कि एटीन मंथ्स जो है में जो है वो उस फसल का ड्यूरेशन जो होता है एटीन मंथ होता है, वो लॉन्ग ड्यूरेशन हो गया, और जो इसका ट्वेल्व मंथ तक होता है वो शॉर्ट ड्यूरेशन हो गया। तो एटीन मंथ के केस में एक क्रॉप सीजन के बाद, मतलब अठारह पहले एक क्रॉप सीजन हो गया और अठारह मतलब छत्तीस माह में ये जो है खाता NPA हो जाता है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> What is the time period to be given under sale notice as per SARFAESI Act? SARFAESI Act के तहत कितना टाइम पीरियड दिया जाता है सेल नोटिस के अंडर सेल नोटिस? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा थर्टी डेज। कितना? Thirty days. नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखेंगे, establishment of SARFAESI is as per the provision of dash act. SARFAESI registration आप लोगों ने किया भी होगा, नाम सुना ही होगा। तो establishment of SARFAESI as per the provision of, किस प्रोविजन के तहत सरसई का इस्टेब्लिशमेंट हुआ? तो इस प्रश्न का आंसर है SARFAESI Act के तहत। SARFAESI Act के तहत सरसई का इस्टेब्लिशमेंट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, delay in filing satisfaction of charge with SARFAESI attract a penalty of. अगर SARFAESI delay in filing satisfaction of charge with SARFAESI attract penalty of, कितना पेनल्टी लगता है इसमें? तो इसमें जो है आपका पाँच हज़ार पर डे लगता है। As per SARFAESI Act publication of possession notice, publication of possession notice जो है ये होता है mandatory. As per SARFAESI Act publication of possession notice is mandatory. Next प्रश्न देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट प्रश्न है after expiry of sixty days from the dash under section thirty two thirteen by two thirteen two action to be initiated for taking possession of the property under SARFAESI. Sixty days जब एक्सपायरी हो गया तो अब क्या एक्शन लिया जाएगा, यही प्रश्न है। तो date of notice, after expiry sixty days from the date of notice action to be initiated for bank for taking possession of the property. मतलब कह रहा है कि जब <clears throat> नोटिस दिया गया तो उसके बाद अगर सिक्सटी डेज हो गया तो अंडर सेक्शन थर्टीन टू तो फिर एक्शन इनिशिएट किया जाएगा पोजेशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, valuation report should not be more than dash months old based on which reverse price is to be fixed. तो वैल्यूएशन कितना महीना पुराना नहीं होना चाहिए? तो ये ट्वेल्व मंथ पुराना से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। Civil suit is to be filed immediately on approval, but in any case within a maximum period of dash months from the date of approval. Civil suit जो फाइल किया जाता है immediately on approval, but in any case within a maximum period dash months from the date of approval. तो अप्रूवल मिलने के बाद कितने दिनों में ये हो जाना चाहिए? तो इस प्रश्न का आंसर है तीन माह में। Banks are required to file suits before civil court when the amount of the total debt due from the borrower is less than सिविल सूट कब फाइल करेगा बैंक? जब उसका टोटल बकाया 20 लाख से कम हो, 20 लाख से कम हो, तभी वह सूट फाइल करेगा। Asset classification of account under consortium should be based on the record of recovery of the. अब कंसोर्टियम में कई बैंकें मिलकर लोन देती है, तो उस कंडीशन में जो बैंकें एसेट का क्वालिफिकेशन करती है वो कैसे करती है क्लासिफिकेशन? तो इंडिविजुअल मेंबर बैंक जो है अपने अपने हिसाब से जो है उसका क्लासिफिकेशन करती है। तो यही सारे प्रश्न थे। आप बता सकते हैं वीडियो आपको कैसा लगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे और ऐसे ही मैंने कुछ वीडियो डाले हैं प्रीवियस ईयर करके सीबीओ का और बैंकिंग के महत्वपूर्ण प्रश्न करके। तो आप ये सभी वीडियो अगर देख के जाएंगे तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि सीबीओ में बैंकिंग से जो प्रोफेशनल बैंकिंग के प्रश्न है उसमें 10 से 15 क्वेश्चन तो आपको इन वीडियो से मिल ही जाएगा। तो आप लोग ज़रूर देख के जाएं और बाकी आपकी तैयारी तो लगभग अब हो ही चुकी होगी, तो इसलिए अब अब परसों तो एग्ज़ाम है ही, तो आप लोग बहुत ही मजबूती के साथ जाएं और एग्ज़ाम दें। आप सभी को ऑल the best. और हो सकता है एक दो वीडियो और मैं डाल दूंगा बैंकिंग से संबंधित कल तक। तो कल तक के लिए धन्यवाद।